मैंने सुबह ना एक चीज़ प्रॉमिस की थी जो कि मैंने कल रात में अपने टेलीग्राम पे भी लिखा था कि 2024 को हम कैसे बेटर बना सकते हैं। 2024 in the sense financial year 2024 एक अप्रैल 2023 से स्टार्ट होगा और 31 मार्च 24 को ख़त्म होगा। तो उस फाइनेंशियल ईयर को हम कैसे बेटर बनाएं, प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर से इस फाइनेंशियल ईयर को हम कैसे बेटर बनाएं, ये कोशिश करेंगे। और फाइनेंशियल ईयर जब बात कर रहे हैं तो फाइनेंस की ही बात करेंगे कि कैसे अपने फाइनेंसेस को थोड़ा सा बेटर बनाएं। इनफैक्ट मोस्ट फोकस ज़्यादा रहेगा कि Trading को हम कैसे इंप्रूव कर सकते हैं। तो देखिए, दो तीन चीज़ें मैं पहले आपको समझाने की कोशिश करूंगा। पहला चीज़ तो ये समझिए कि Trading गेम ऑफ प्रोबेबिलिटी है। अब काफ़ी लोग बोलेंगे सर गेम क्यों बोल रहे हो? गेम ऑफ प्रोबेबिलिटी का मतलब ये नहीं होता कि ये गेम है। गेम ऑफ प्रोबेबिलिटी का ये मतलब होता है कि इसमें कोई भी हंड्रेड परसेंट राइट कभी नहीं हो सकता। पहला चीज़ आपको ये मानना पड़ेगा कि आप हंड्रेड परसेंट राइट कभी नहीं हो सकते। आपको ये समझ के चलना पड़ेगा कि आप गलत हो सकते हो। वो गलत जब आप हो तो Trading में आप कितने रुपए लूज करते हो, और जब आप सक्सेस, अ, सही होते हो तब आप Trading में कितने रुपए कमाते हो, वो मैटर करेगा। ठीक है, तो ये आपको पहला चीज़ तो ये दिमाग में ले आना है कि आप हंड्रेड परसेंट राइट नहीं हो सकते, मार्केट से आप नहीं लड़ सकते। तो क्या ध्यान रखना है कि हम जब भी रिस्क ले रहे हैं तो वो हमारा रिस्क उतना ही हो जितना हम लूज कर सकते हैं, लेकिन जब हम विन कर रहे हैं तो विन हमारा हमेशा लूज से ज़्यादा रहे। यही गेम ऑफ प्रोबेबिलिटी है। क्यों? मार्केट में ऐसा है कि कोई भी एक ट्र-, मतलब लोग कहते हैं कि मार्केट ट्रेंडिंग होना चाहिए, ये होना चाहिए। मार्केट्स आज तक यूनिवर्सली कभी भी ट्रेंडिंग नहीं रहे। हाँ, अगर आप सौ साल का मार्केट का चार्ट देखोगे तो मार्केट ऊपर जाते हुए दिखाई देंगे, बट इंट्राडे Trading या डे Trading उस तरीके से नहीं होती है। Trading में मार्केट ऊपर भी जाते हैं, नीचे भी जाते हैं। आपको मेंटली दोनों साइड के लिए रेडी रहना पड़ेगा। हाँ, आपका बायस एक साइड हो सकता है तो आपको वेट करना पड़ेगा। जिनके पास बायस होते हैं, जिनका मार्केट में बायस होता है, उनको वेट करना पड़ता है। उनको वेट क्या करना पड़ता है कि जब मेरा सेटअप बैठेगा, मेरा लेवल्स आएगा, तब मैं ट्रेड लूंगा, उसके पहले नहीं लूंगा। काफ़ी लोगों के साथ मार्केट में प्रॉब्लम क्या होता है, उनको लगता है मार्केट नाइन फिफ्टीन स्टार्ट हो रहा है, मतलब नाइन फिफ्टीन पे फर्स्ट ट्रेड लग जाना चाहिए। ये चीज़ नहीं करनी है। नाइन फिफ्टीन पे फर्स्ट ट्रेड लग जाना चाहिए, ये जिस दिन आप थॉट प्रोसेस चेंज करोगे उस दिन आप ट्रेडर बन जाओगे। तो आपको थॉट प्रोसेस में पहला चीज़ आपको क्या चेंज करना था, आपको चेंज ये करना था कि आपको ये समझना है कि मार्केट गेम ऑफ प्रोबेबिलिटी है, इसमें हंड्रेड परसेंट राइट आप कभी नहीं हो सकते। सेकंड चीज़ आपको क्या करनी है, सेकंड चीज़ आपको ये करनी है कि आपको ये मानना है कि नाइन फिफ्टीन मार्केट ओपन हो रहा है, इसका मतलब ये नहीं कि नाइन फिफ्टीन पे ही आपको ट्रेड लेना है, और थ्री थर्टी मार्केट क्लोज हो रहा है तो इसका मतलब ये नहीं है कि थ्री थर्टी तक आपको ट्रेड करना है। ठीक है, तो सेकंड पॉइंट क्या हुआ, नाइन फिफ्टीन से थ्री थर्टी का मतलब ये नहीं कि नाइन फिफ्टीन से थ्री थर्टी ट्रेड करना है। काफी लोग बोलेंगे सर तो हम तो जॉब छोड़ के Trading की बात सोच रहे हैं, तब हम पूरा दिन क्या करेंगे? उसके ऊपर कल एक मैं वीडियो डालूंगा, वो देखिएगा, आपको समझ में आएगा कि जो जॉब छोड़ के Trading की बात होती है वो इतना ईजी लाइफ में नहीं होता है। ऑल्दो किसके लिए पॉसिबल है वो भी मैं समझाने की कोशिश करूंगा, बट सबके लिए नहीं है। तो ये समझो आप।
तो ये थॉट प्रोसेस आप हटा दो कि नाइन फिफ्टीन से थ्री थर्टी ट्रेड ही करते रहना है। ट्रेड्स कब करने हैं? आपको चार्ट में सपोर्ट रेजिस्टेंस मार्क करना आना चाहिए। कुछ नहीं ना तो प्रीवियस स्विंग हाई लो या प्रीवियस चार कैंडल के 15 मिनट टाइम फ्रेम पे हाई लो आपको मार्क करने आने चाहिए। मतलब जब मार्केट कल क्लोज हो रहा था उसका एटलीस्ट कम से कम पंद्रह मिनट का चार कैंडल ले लो, ठीक है। तो लास्ट एक घंटे में जो हाई लो था उतना तो मार्क करो, उतना मार्क करना आप सीखो। उसके ऊपर या मार्केट नीचे जाए तो उस हिसाब से डिसीजन लेना सीखो आप। बड़े टाइम फ्रेम पे, बड़े एनालिसिस में और मल्टीपल टाइम फ्रेम एनालिसिस में काफ़ी एनालिस्ट लोग डेली बेसिस पे सपोर्ट रेजिस्टेंस बताते हैं, जिनकी एक्यूरेसी आपको ज़्यादा अच्छी लगे, मेरी लगती हो किसी और की लगती हो, वो सब लोगों के आप वीडियोस को देखो, लेकिन ज़्यादा लोगों के नहीं, एटलीस्ट दो तीन लोगों के देखो, लेवल्स मार्क करो, जो कॉमन लेवल्स निकल रहे हैं, जो मेरे लिए भी कॉमन निकल रहा है, किसी और के लिए भी कॉमन निकल रहा है, इसका मतलब वो लेवल पे सब लोग एक्टिव होने वाले हैं, वो लेवल्स को मार्क करो, मार्क करके उसके बेसिस पे डिसीजन लेना सीखो। वो माइंड मार्केट वो लेवल नाइन फिफ्टीन पे भी टूट सकता है, वो लेवल टेन फिफ्टीन पे भी टूट सकता है, वो लेवल थ्री फिफ्टीन पे भी टूट सकता है। पूरा दिन वेट करना पड़ेगा। खुलते ही लोगों के भ्रम होता है कि हम पुट ले लेते हैं मार्केट तो नीचे ही जाएगा, खुलते ही हम कॉल ले लेते हैं मार्केट तो ऊपर ही जाएगा। ऐसे नहीं होगी Trading, ठीक है। ये जिस दिन आप चेंज कर दोगे, कितना बार ऐसा होता है मार्केट ऊपर खुला, लोग सोचे कॉल लेना है एंड मार्केट पूरा दिन साइडवेज रह गया, कॉल जो खरीदा बेचारा डूब गया, जिसने कॉल शॉर्ट किया वो फिर भी कुछ पैसे बना लेगा, जो पुट बाई किया वो तो पूरा ही खत्म है, जिसने पुट सेल किया वो हमेशा डर में बैठा हुआ है कि कभी मार्केट रिवर्स कर सकता है, ठीक है। तो हर तरह से चीजें हैं, लेकिन आपको ये समझ के रखना पड़ेगा कि आपको स्पेसिफिकली ये ध्यान रखना है कि भाई हमको ट्रेड लेना है तब जब ट्रेड अवेलेबल होगा, ना कि नाइन फिफ्टीन से थ्री थर्टी हमको करते ही रहना, करते ही रहना, करते ही रहना, ये ध्यान रखिएगा। इसके बाद हम आते हैं कि नेक्स्ट पॉइंट हमारा क्या रहेगा। देखिए नेक्स्ट पॉइंट, पहला चीज़ तो ये ध्यान रखिए कि अगर आपको बेटर बनाना है Trading, आपका daily, weekly, monthly goal set होना चाहिए। अगर आप गोल मिस कर रहे हो तो आप समझो कि आप कहीं कुछ गलती कर रहे हो, तो वापस से आपको वेट करना पड़ेगा, लगे नहीं रहना है। काफ़ी लोगों का होता है सर मैं छः महीने में इतना रुपया लूज कर दिया मैंने, भाई तो आपको फर्स्ट महीने भी तो लॉस हुआ होगा ना, तो आपने उस समय रुक के क्यों नहीं डिसाइड किया कि भाई हमको क्या करना है? छः महीने लूज करने के बाद आप क्यों सोच रहे हो? आपको ये समझना पड़ेगा कि भाई अगर हमसे नहीं हो पा रहा है तो हमको शुरू का दस दिन में समझ में आ जाएगा कि नहीं हो पा रहा है या हमसे कोई मिस्टेक हो रहा है। आप समझो, लोग छः महीने बोलेंगे पच्चीस लाख रुपए लूज हो गए, दस लाख रुपए लूज हो गए, भाई पैसे मेहनत लगते हैं पैसे कमाने में। मतलब मुझे पता है पैसे कितने मेहनत से कमाए जाते हैं, मैंने बहुत पैसे कमाए हैं इसलिए मैं ये बात बोलता हूँ। पैसे कमाना ईजी होता है, पैसे को सेव करना डिफिकल्ट होता है, आप पैसे को बचाए रखना उससे टेन टाइम ज़्यादा डिफिकल्ट होता है। ये आपको समझना पड़ेगा कि मनी आपको मिल रहा है मतलब आपके किस्मत में पैसा है, बट आपकी किस्मत में पैसा है और वो किस्मत में पैसा आपका सेव रहेगा, ये डिपेंड करता है आपके हैबिट से। आपके पास दस लाख रुपए हैं लूज करने को, राइट? मतलब आपने दस लाख रुपए लूज करने का डिसाइड कर लिया, ऐसे नहीं होता है। फर्स्ट महीने जब आपने ट्रेड किया, जब जिस दिन लॉस पचास हज़ार तक भी हुआ था, उसी दिन आपने क्यों नहीं डिसाइड किया कि भाई हमें ये देखना है कि हम गलत कर रहे हैं या सही कर रहे हैं। तो आपको अब कमिंग फाइनेंशियल ईयर में वीकली टारगेट्स आपको बनाने हैं, डेली टारगेट्स आपको बनाने हैं, मतलब लॉस का भी प्रॉफिट का भी टारगेट बनाना है, टारगेट बेस्ड ट्रेडिंग करनी है कि अगर मैं दिन का हजार रुपये लॉस का कैपेसिटी है तो मैं हजार रुपये से ज़्यादा लॉस नहीं लूंगा। सबकी कैपेसिटी अलग अलग होती है, मेरी कैपेसिटी थोड़ी सी ज़्यादा है क्योंकि मेरा कैपिटल साइज बड़ा है और मैं यही करता हूँ। लेकिन अगर आप, आप अगर ट्रेडिंग एज ए प्रैक्टिस चालू कर रहे हो तो आपका लॉस कैपेसिटी बहुत लिमिटेड होना चाहिए, बहुत छोटे अमाउंट तक में ही आपको लॉस लिमिटेड करना है अपने आप को, आपको इनफाइनाइट लॉसेस तक नहीं जाना है। ये नहीं करना है कि भाई अरे देख लेंगे अपने पास बहुत पैसा है क्या होगा, जाएगा तो दस, जिस दिन आपके दिमाग में ये लॉजिक आता है ना, जाएगा तो क्या होगा, दस हज़ार ही जाएगा ना, उसी दिन आपने सबसे खराब डिसीजन लिया अपना मार्केट में। मैं क्या बोलता हूँ, मैं हमेशा एक ही चीज बोलता हूँ, अगर आपका प्रॉफिट मान लीजिए दस हज़ार रुपये है और आप फिर उसमें ये सोचते हो कि ठीक है कोई बात नहीं जाएगा तो हज़ार रुपये ही जाएगा, तो मतलब क्या नौ हज़ार फिर भी आप घर ले जाओगे, वो हज़ार रुपये का रिस्क अलग है, वो प्रॉफिट पे रिस्क है, कैपिटल पे रिस्क नहीं है। लोग क्या सोचते हैं कैपिटल पे रिस्क ले, आ, दस हज़ार जाएगा तो जाएगा, क्या करेंगे, कोई फर्क नहीं पड़ता। नहीं करना है। क्यों नहीं करना मालूम है आपको? तो वो दस हज़ार रुपये आपने मेहनत से कमाए थे, प्रॉफिट का पैसा आपने मेहनत से नहीं कमाया है, आपने स्किल से कमाया है। स्किल से कमाया हुआ पैसा आप दोबारा कमा लोगे। डिफरेंस समझो आप, स्किल और मेहनत में डिफरेंस होता है, ठीक है। स्किल मतलब आपने जो चीज सीखी उसके बेसिस पे आपने कमाया है। स्किल से सीखा हुआ पैसा का आप कुछ पैसा रिस्क ले सकते हो, क्योंकि वो स्किल अगर आपके पास पैसे कमाने की है तो आप दोबारा कमा लोगे, बट मेहनत का कमाया हुआ पैसा एक बार चला जाता है तो बहुत मुश्किल होता है दोबारा आना, क्योंकि वो टाइम आपने लूज कर दिया है, आप पीछे जाके वो टाइम वापस नहीं ला सकते, तो वो टाइम आपने लूज कर दिया। तो मेहनत का पैसा मत गंवाओ, कैपिटल पे कभी रिस्क मत लो। कैपिटल पे रिस्क ले सकते हो आप, बट वो रिस्क कितना होना चाहिए, आपका डेली टारगेट डिफाइंड होना चाहिए कि मेरा अगर हज़ार रुपये लॉस का टारगेट है, दो हज़ार प्रॉफिट का टारगेट है, जो पहले आया लेके क्लोज करो। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट, ठीक है, तो ये रिस्क का पॉइंट ऑफ व्यू से हो गया। आपका daily weekly monthly targets fix होना चाहिए। आपका ऐसा हो सकता है कि कोई वीक में प्रॉफिट नहीं आया, पूरा पांचों दिन हज़ार हज़ार रुपये करके गया है, नेक्स्ट वीक आपको तीन दिन में वो रिकवरी हो जाएगी अगर आपका रिस्क रिवॉर्ड one is to two, one is to three है तो, ठीक है। तो वो करना है। मैं देखता हूँ सर पच्चीस लाख रुपए लॉस हो गया, अरे भाई पैसे की कोई वैल्यू है कि नहीं है?
पच्चीस लाख रुपए लॉस कैसे हो गया? किया आपने ना, तब हुआ। ऐसा नहीं हमारा कभी लॉसेज नहीं हुआ, हमारा भी लॉसेज हुआ था, लगे रहे लगे रहे, होते गया होते गया, बट चीज़ें इंप्रूव की हमने। छः महीने पच्चीस लाख रुपए लॉस कर दिए, क्या का क्या मतलब है? मतलब एन ऑन एन एवरेज आपने महीने में कितना, चार लाख रुपए लॉस किया। महीने में चार लाख आपने कमाया था क्या? नहीं कमाया था ना, तो लूज कैसे कर दिया? हाँ, चार लाख आपने कमाया था महीने में एंड तब आपने लूज किया, तो चलो ठीक है, आप वापस छः महीने में वापस कमा लोगे। बट आपने कमाया नहीं और आपने लूज कर दिया, तो क्या लॉजिक बना? आपका पचास हज़ार ही लॉस हुआ था ना जिस दिन, उसी दिन आपको देखना था कि हमसे कहाँ मिस्टेक हो रही है। मेरे काफ़ी रिलेटिव्स हैं जो मेरे को बोलते हैं भैया सिखा दीजिए सिखा दीजिए सिखा दीजिए। मैं बोलता हूँ उनको कि लो मैं तुमको देता हूँ बीस हज़ार रुपये, तुम करो ट्राई, जीरो भी हो जाएगा कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इससे ज़्यादा एक रुपये भी तुमको लूज नहीं करना है। ठीक है, सीख लिया तुमने, तुमको समझ में आ गया तुम्हारे लिए नहीं है मेरा, ठीक है, तुम अपने घर का दो लाख डुबाते कोई बात नहीं, चलो बीस हज़ार रुपये गया, मैनेज हो जाएगा। लेकिन यार आप समझो आपको कहाँ तक लिमिट करना है अपने आप को। हाँ, अगर वो बीस को मेरे को एक सप्ताह बोलता है कि मैंने तो पच्चीस बना लिया इसको, तो मेरे को लगता है कि हाँ इसमें पोटेंशियल है, ये मेहनत कर सकता है तो मेहनत करके बनाएगा। बट वो बीस को, उसको भी मालूम है कि वो बीस को दस कर रहा है, फिर अगले दिन जीरो कर रहा है, तो उसको भी मालूम है कि उससे नहीं होगा, वो उस उतना में ही समझ जाएगा। बट आपको नहीं समझना है, क्यों? आपको लगे रहना है, लगे रहना है, लगे रहना है, लगे रहना है, करते जाना है, करते जाना है। भाई कहीं तो रुकोगे, नहीं रुकोगे तो नहीं होगा। और लास्ट पॉइंट, सबसे जरूरी जो पॉइंट है, आपको ये मान के रखना है कि आपका जो एम है Trading से अर्न करने का, क्योंकि अभी यूट्यूब में सबसे बड़ा इशू ये चल रहा है कि लोग सीधा आपको दिखाएंगे आज मैंने एक करोड़ अर्न किया, आज मैंने सत्तर लाख अर्न किया, आज मैंने साठ लाख अर्न किए। कोई ये नहीं बोलेगा कि वो साठ लाख अर्न करने के लिए उसने पांच पॉइंट ही अर्न किए हैं। आप समझो, डिफरेंस समझो। आप आप दस लाख क्वांटिटी पे पांच पॉइंट अर्न करते हो तो पचास लाख आप कमाते हो। बात समझो, अभी तो मैं देख रहा हूं ना, लोग पांच पांच लाख क्वांटिटी की बाइंग दिखा रहे हैं ऑप्शन की, तीन करोड़ चार करोड़ कहीं से व्यवस्था हो गया, उससे वो बाइंग दिखा देते हैं और पांच पॉइंट कमा ही लोगे आप, या तो पांच पॉइंट जाएगा या आएगा ना, यही तो होगा। बट कोई Trading स्किल उससे नहीं सीखेगा कभी कि दस लाख क्वांटिटी पे हमने पांच पॉइंट कर लिया तो उससे आप कोई Trading स्किल नहीं सीख रहे हो। आप जिस दिन सौ पॉइंट, डेढ़ सौ पॉइंट, दो सौ पॉइंट कैप्चर करना सीखोगे ना, उसी दिन आप रियल ट्रेडर बनोगे, उसके पहले नहीं बनोगे। सौ पॉइंट कैप्चर करना सीखो, पचास पॉइंट कैप्चर करना सीखो, तब आप रियल ट्रेडर बनोगे। आपका ट्रेलिंग स्टॉप लॉस पचास पॉइंट का हो जाए तब आप रियल ट्रेडर बनोगे। आप पांच पॉइंट एक लाख क्वांटिटी पर अर्न करके ना कोई बड़े ट्रेडर आप नहीं बनोगे, ठीक है। हाँ, और तब बड़े पैसे बने, तब आपका पांच हजार क्वांटिटी भी रहेगा और दो सौ पॉइंट आप कैप्चर करने लगोगे ना, तो आप रियल बड़े ट्रेडर बनोगे।
ठीक है, तो ये सब चीज़ों से बच के रहिए। जितने ये सब चीज़ें आती हैं ना, बड़े क्वांटिटी, बड़े क्वांटिटी नहीं देखना है, बड़े पॉइंट्स देखने हैं। बड़े पॉइंट्स आप अर्न करना अगर सीखोगे तो आप बड़े ट्रेडर बनोगे। तो पहला पॉइंट हमारा क्या था? पहला पॉइंट हमारा ये था कि हमें ये मान के रखना है कि भाई trading गेम ऑफ प्रोबेबिलिटी है। सेकंड पॉइंट हमारा क्या था कि 9:15 से 3:30, मतलब ये नहीं कि 9:15 से 3:30 आप ट्रेड ही करते रहो। फिर उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट हमारा क्या था? नेक्स्ट पॉइंट हमारा ये था कि आपको ये नहीं जज करना है कि भाई हमारा आ, क्या नाम है इसका, पैसा हमारे पास है तो हम लूज़ कर देंगे, लूज़ नहीं करना है। आपको डेली मंथली वीकली टारगेट बनाने हैं, उससे ज़्यादा ना लूज़ करना है, उससे ज़्यादा ना अर्न करना है। लास्ट पॉइंट हमारा क्या था? बड़े बड़े स्क्रीनशॉट्स के पीछे नहीं जाना है, क्योंकि इफेक्टिवली वो पाँच सात पॉइंट्स ही रहते हैं। आपको बड़े पॉइंट्स कैप्चर करने सीखने हैं, बड़े पॉइंट्स कैप्चर करना सीखोगे तो आप बड़े ट्रेडर बन पाओगे। ये चार पांच चीज़ें आप अप्लाई करिए, दो हज़ार चौदह, तेईस चौबीस में आपका फाइनेंशियल ईयर बहुत अच्छा बीतेगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा।